Welcome to Brills Express classroom. यह क्लासरूम उन लोगों के लिए है जो इंग्लिश का अखबार पढ़ना चाहते हैं, लेकिन वे ऐसा कर नहीं सकते क्योंकि वे इसके सक्षम नहीं हैं, वे इसके योग्य नहीं हैं। ब्रिल्स एक्सप्रेस क्लासरूम का मकसद उन लोगों को इस योग्य बनाना है कि वे इंग्लिश का अखबार पढ़ सकें। ऐसा करने के लिए हम उनके लिए एक इंग्लिश न्यूज़ लेंगे, उस न्यूज़ की हिंदी में ट्रांसलेशन करेंगे। उस न्यूज़ में जितने भी डिफ़िकल्ट वर्ड्स होंगे उनके मीनिंग सीखेंगे। इस तरह से हम उस सारी खबर को अच्छी तरह से समझने में सक्षम हो जाएँगे। इसी तरह से हम हर क्लासरूम में हर बार एक न्यूज़ लेंगे और उसकी ट्रांसलेशन हिंदी में करेंगे और उसके मीनिंग, डिफ़िकल्ट वर्ड्स जो उसमें होंगे वो सीखेंगे। सो इस तरह से हम अखबार पढ़ना सीख जाएँगे। सो आज के क्लासरूम में हम जो खबर ले रहे हैं वो खबर है Indonesia's former minister got 12 year jail for graft. Indonesia's former minister got 12 year jail for graft. इस हेडिंग में दो चीज़ें विशेष तौर पर सीखने वाली हैं। पहली तो है एक डिफ़िकल्ट वर्ड जो इसमें आता है, दैट इज़ ग्राफ्ट. ग्राफ्ट का मतलब क्या है? ग्राफ्ट का मतलब होता है भ्रष्टाचार। लेकिन यहाँ पर मैं आपको ये बताना चाहता हूँ, जैसे कि इंग्लिश में शब्द के कई कई मीनिंग होते हैं, ग्राफ्ट के भी दो मीनिंग ज़्यादा प्रचलित हैं। एक तो हम देखते हैं कि जो ग्राफ्ट शब्द है उसका मतलब होता है कलम। कलम कलम का मतलब जैसे हम प्लांट्स के साथ करते हैं, पौधों के साथ करते हैं। सो इसी तरह से हम क्या करते हैं, हमारे जो बॉडी के पार्ट्स हैं, जैसे हम किडनी, लीवर ट्रांसप्लांट करते हैं ना, या आँख का कॉर्निया, जब हम एक आदमी के शरीर से निकालकर उसको दूसरे आदमी के शरीर में लगाते हैं, उसको हम ग्राफ्टिंग कहते हैं कि हम उसको ग्राफ्ट कर रहे हैं, राइट। सो ग्राफ्ट का एक मीनिंग तो ये हो गया कलम लगाना। दूसरा ग्राफ्ट का मतलब मैंने आपको पहले ही बताया है, इसका मतलब होता है रिश्वतखोरी या भ्रष्टाचार, करप्शन। तो यहाँ पे ये जो हमने हेडलाइन पढ़ी है, इसमें जैसे है इंडोनेशियाज, फॉर्मर मिनिस्टर फॉर्मर का मतलब होता है पूर्व। पूर्व का मतलब जो पहले था, अब नहीं है। सो इंडोनेशिया के जो पूर्व मंत्री थे, उनको क्या किया गया? ट्वेल्व ईयर जेल। सो उनको बारह वर्षीय जेल की सज़ा सुनाई गई। किसके लिए? ग्राफ्ट के लिए। ग्राफ्ट मीन्स भ्रष्टाचार। सो दो तो हमने हेडिंग में मीनिंग सीखे। एक है फॉर्मर। फॉर्मर का मतलब होता है पूर्व। दूसरा हम सीखे ग्राफ्ट। ग्राफ्ट के मैंने दो मीनिंग आपको बताए। एक ग्राफ्ट का मतलब कलम या कलम लगाना, दूसरा ग्राफ्ट का मतलब भ्रष्टाचार। तो इस हेडिंग में हमारे लिए एक बात सीखना और भी बहुत इंपॉर्टेंट है और ये बहुत ज़्यादा हमारे लिए सीखना ज़रूरी भी है। देखो, आपने देखा होगा कि इस हेडिंग में क्या लिखा हुआ है, ट्वेल्व ईयर जेल। देखो, ईयर के पहले क्या लगा हुआ है, ट्वेल्व, बारह। देखो, बारह तो ज़्यादा होते हैं, तो कायदे से तो ईयर की जगह ईयर्स होना चाहिए, ट्वेल्व ईयर्स जेल। लेकिन ऐसा नहीं होता, क्योंकि यहाँ पर इंग्लिश ग्रामर का एक रूल होता है जो आपको सीखना चाहिए। वो रूल ये है, देखो फॉर एग्जांपल हम जब कहते हैं ना सात दिनों का कैंप लगेगा, राइट, तो पंद्रह दिनों का ये फंक्शन होगा, उसको दस सालों की जेल मिलेगी, इस तरह से। मतलब कंस्ट्रक्शन क्या होती है, पहले एक न्यूमेरिकल एडजेक्टिव होता है, जैसे नौ दस बारह, जैसे इसमें बारह लगा हुआ है। उसके बाद जो नाउन होता है, जैसे ईयर है वो होता है, और उसके बाद फिर जो चीज़ होती है वो हम उसके बाद लगाते हैं। जब इनको हम हाइफन के साथ लगाते हैं तो आपको याद रखना है कि इनको ऐसे लिखना होता है कि जैसे पहले हमने लिख लिया पाँच सात दस बारह, ओके, उसके बाद हाइफन के बाद जो नाउन लगाएंगे हम, तो वो जो नाउन है जो एडजेक्टिव का काम करता है वो सिंगुलर रहेगा, वो सिंगुलर रहेगा, वो प्लूरल नहीं होता। जैसे बारह सालों की कैद, बारह वर्षीय कैद, हम कभी नहीं कहेंगे ट्वेल्व इयर्स जेल, हम कहेंगे ट्वेल्व ईयर जेल। अगर हमने कहना हो पंद्रह दिनों का कैंप, हम कहेंगे फिफ्टीन डे कैंप। अगर हमने कहना हो बीस दिनों की क्लास, हम कहेंगे ट्वेंटी डे क्लास। सो इस तरह से हेडिंग ने हमने ये दो तीन चीज़ें सीखी, राइट। हम चलते हैं आगे न्यूज़ पर। ये खबर शुरू होती है जकार्ता से।
जकार्ता जो इंडोनेशिया की कैपिटल है, मतलब राजधानी है, राइट। तो न्यूज़ क्या है? Indonesia's anti graft court has sentenced a former minister to 12 year imprisonment. मतलब इंडोनेशिया की जो अदालत है, कौन सी अदालत है? Anti graft court. एंटी का मतलब होता है विरोधी, उल्ट होते हैं किसी चीज़ का विरोधी। एंटी ग्राफ्ट कोर्ट मतलब एक अदालत है जो स्पेशली भ्रष्टाचार को रोकने के लिए बनाई गई है। सो हुआ क्या? Indonesia's anti graft court, so Indonesia की जो भ्रष्टाचार विरोधी अदालत है उसने क्या किया है? Has sentenced a former minister, उस, उन्होंने सज़ा सुनाई है। किसको? टू अ फॉर्मर मिनिस्टर, एक पूर्व मंत्री को। सेंटेंस का मतलब सज़ा सुनाना। देखो सेंटेंस का मतलब एक तो वाक्य होता है, जैसे हमने ग्राफ्ट के दो मीनिंग की है ना, सो इस तरह जो सेंटेंस शब्द है इसका एक मतलब तो होता है वाक्य, सेंटेंस का दूसरा मतलब होता है सज़ा सुनाना। कितनी सज़ा सुनाई है? 12 ईयर इम्प्रिजनमेंट। सो 12 वर्षीय किस चीज़ की? इम्प्रिजनमेंट की। इम्प्रिजनमेंट का मतलब कैद, इम्प्रिजनमेंट का मतलब कैद। सो हमने एक और नया शब्द सीखा कि हुआ क्या कि इंडोनेशिया की एक जो अदालत है, कौन सी अदालत है? भ्रष्टाचार विरोधी, एंटी ग्राफ्ट कोर्ट, उसने हैज सेंटेंस्ड, उसने सज़ा सुनाई है। सेंटेंस का मतलब सज़ा सुनाना, 12 साल की, 12 वर्षीय कैद की सज़ा सुनाई है एक पूर्व मंत्री को। सो ये इस, अ, सेंटेंस की हमने ट्रांसलेशन किया। Okay, now we move forward to the next sentence. हमारा अगला सेंटेंस है ही वाज, ही का मतलब मंत्री जो थे, he was found guilty. Guilty का मतलब दोषी। ही वाज फाउंड गिल्टी, उनको दोषी पाया गया। उनको दोषी पाया गया। किस चीज का दोषी पाया गया? ब्राइबरी, रिश्वतखोरी का दोषी पाया गया। उनको रिश्वतखोरी का दोषी पाया गया। क्या कर रहे थे वो? मतलब किस चीज में वो गड़बड़ कर रहे थे? इन डिस्ट्रीब्यूटिंग, मतलब वो रिश्वत किस चीज में ले रहे थे? उनको दोषी पाया गया रिश्वतखोरी का। रिश्वत किस चीज में ले रहे थे? इन डिस्ट्रीब्यूटिंग। डिस्ट्रीब्यूट का मतलब बांटना, डिस्ट्रीब्यूटर का मतलब बांटना, मतलब in distributing necessary goods. Necessary means जरूरी, जो चीज जरूरी है, नेसेसरी। गुड्स का मतलब सामान, गुड्स का मतलब सामान।
In distributing necessary goods meant for Covid victims. So वो सामान, वो ज़रूरी सामान जो कोविड के पीड़ितों के लिए था, उसको बांटने में उन्होंने रिश्वतखोरी की। मतलब ही वॉज फाउंड गिल्टी, वो उसके दोषी पाए गए। तो यहाँ पे हमने दो तीन चीज़ें देखी हैं कि एक तो एक शब्द है ब्राइबरी, रिश्वत, राइट। नेसेसरी मीन्स ज़रूरी, गुड्स का मतलब सामान, विक्टिम का मतलब पीड़ित। सो ये जो विक्टिम शब्द होता है ना, ये भी बहुत आम शब्द है, कॉमन वर्ड है विक्टिम। सो आपको ये भी सीखना चाहिए। जैसे फॉर एग्जांपल हम कहते हैं अर्थक्वेक विक्टिम्स, मतलब भूचाल के पीड़ित, राइट। फ्लड विक्टिम, बाढ़ के पीड़ित, राइट। डिजास्टर विक्टिम, डिजास्टर का मतलब कोई तबाही, उसके पीड़ित। सो जो कोई व्यक्ति किसी चीज़ से पीड़ित है, यहाँ कौन से पीड़ित है? कोविड के, कोविड ये जो बीमारी है कोरोना वाली, उससे पीड़ित। जो उससे पीड़ित लोग, एक्चुअली होना क्या था कि जो कोविड के पीड़ित हैं उनको ज़रूरी सामान देना था, लेकिन मंत्री ने क्या किया, ही वॉज फाउंड गिल्टी, उनको दोषी पाया गया इन डिस्ट्रीब्यूटिंग, वो जो सामान था, नेसेसरी गुड्स थे, सामान ज़रूरी बांटने में रिश्वत का दोषी पाया गया। So this was our first paragraph. Now we move to the next paragraph of the news. According to the next paragraph of the news item, अब हम इसको पढ़ते हैं। The news is according to information. According to information means सूचना के अनुसार। फॉर्मर सोशल अफेयर्स मिनिस्टर, जो पूर्व मंत्री हैं, सामाजिक मामलों के जो मंत्री हैं, सोशल मीन्स सामाजिक, अफेयर्स सामाजिक मामलों के जो मंत्री हैं, पूर्व मंत्री हैं, फॉर्मर मिनिस्टर, उनका नाम क्या है? जुलियारी पीटर बटुबारा। मतलब न्यूज़ क्या बनी? अकॉर्डिंग टू इंफॉर्मेशन, सूचना के अनुसार फॉर्मल सोशल अफेयर्स मिनिस्टर, जो पूर्व सामाजिक मामलों के मंत्री हैं, जुलियारी पीटर बटुबारा, क्या हुआ था? Had been arrested in December, उनको दिसंबर में गिरफ्तार किया गया था। Had been arrested in December, उनको दिसंबर में गिरफ्तार किया गया था। क्या, कब गिरफ्तार किया गया था? इन दिसंबर। क्यों किया गया था? क्या हुआ? व्हेन, जब the anti करप्शन कमीशन, वहाँ पे एक इंडोनेशिया में एक कमीशन है, कमीशन का मतलब आयोग, उस आयोग का नाम है एंटी करप्शन कमीशन, मतलब वो कमीशन जो भ्रष्टाचार के खिलाफ है, एंटी जो विरोध में है। सो उस आयोग ने मंत्री को क्या पाया? फाउंड हिम गिल्टी, उन्हें दोषी पाया। सो ये घटना कब हुई? दिसंबर में। तो इस न्यूज़ के हमने ये जो पढ़ा इसके मुताबिक क्या हुआ? अकॉर्डिंग टू इंफॉर्मेशन, सूचना के अनुसार फॉर्मर सोशल अफेयर्स मिनिस्टर जो थे, जो फॉर्मर पीटर जो थे जुलियारी पीटर बटुबारा, उनको दिसंबर में गिरफ्तार किया गया था जब भ्रष्टाचार विरोधी आयोग ने क्या किया? उन्हें दोषी पाया। Next line is later. Later का मतलब बाद में, he was released on bail, बाद में उनको जमानत पर छोड़ दिया गया। बेल मीन्स जमानत। Okay, now we are moving to the next paragraph of the news. अब हम इस न्यूज़ की अगले पैराग्राफ पर चलते हैं। सो, इसमें क्या है, ये पैराग्राफ कहाँ से शुरू होता है? टुडे। टुडे का मतलब आज। The court convicted him, him का मतलब मंत्री को। आज क्या हुआ? अदालत ने मंत्री को कन्विक्ट किया। कन्विक्ट किया, कन्विक्ट का मतलब क्या होता है? दोषी ठहराया। देखो हुआ क्या था इस न्यूज़ में, उनको दिसंबर में गिरफ्तार किया गया था। तो उस वक्त क्या था? आयोग था, उसने दोषी ठहराया था। लेकिन आज किसने दोषी ठहराया? अदालत ने। अदालत ने दोषी ठहराया। कन्विक्ट मीन्स दोषी ठहराना, राइट। आज हुआ क्या? Today the court convicted him of bribery. उनको किस चीज़ का दोषी ठहराया? रिश्वत का। या मैं आपको एक बात और बताना चाहता हूँ, जब कोई अदालत में केस चलता है, जज अपना फैसला सुनाता है, तो जज दो बातें करता है फैसला सुनाते हुए। या तो आदमी को, जो व्यक्ति है उसको दोषी ठहरा देता है, या उसको बरी कर देता है, राइट। तो दोनों के लिए शब्द कौन से इस्तेमाल होते हैं? अगर तो जज ने उसको बरी कर दिया, मतलब उसको दोष मुक्त कर दिया, भी इसका कोई दोष नहीं है, उसको बरी कर दिया, तो उसके लिए जो शब्द है, हम कहते हैं जज ने उसको क्या कर दिया? अक्विट, अक्विट कर दिया, A C Q U I T, बरी कर दिया। लेकिन अगर जज ने किसी व्यक्ति को दोषी ठहरा दिया तो हम क्या कहते हैं? कन्विक्ट कर दिया। लेकिन एक बात आपको यहाँ पे और याद रखनी है, कन्विक्ट के साथ हमें फॉर प्रेपोजिशन नहीं लगानी। किस चीज़ का दोषी ठहराया गया उसके साथ हमने हमेशा प्रेपोजिशन लगानी है ऑफ।
कन्विक्टेड ऑफ जैसे कि इसमें लगी हुई है। Today the court convicted him of bribery, तो उसको दोषी ठहराया किस चीज़ का? रिश्वत का। And sent him to jail, और उन्हें जेल भेज दिया। It is important to mention here, mention का मतलब जिक्र करना और उल्लेख करना। यहाँ पर इस चीज़ का जिक्र करना और उल्लेख करना बहुत महत्वपूर्ण है। क्या? That the anti corruption commission, ये जो एंटी करप्शन कमीशन है, आ, अभी तो हम कोर्ट की बात कर रहे थे, हम किसकी बात कर रहे हैं? कमीशन की। ये जो कमीशन है इसने क्या किया है? Has filed, F O I L E D, has filed. यहाँ पर मैं आपको जो फाइल शब्द है वो थोड़ा अच्छी तरह से समझाना चाहता हूँ, क्योंकि ये शब्द बहुत ज़्यादा यूज़ होता है हमारी आम ज़िंदगी में भी और न्यूज़ में भी। जैसे मैंने आपको बताया था ग्राफ्ट के दो मीनिंग होते हैं। ग्राफ्ट का मतलब मैंने आपको बताया था कलम लगाना, या ग्राफ्ट का मतलब भ्रष्टाचार, राइट। इसी तरह से ये जो शब्द है फाइल, फाइल के दो मीनिंग बहुत यूज़ में आते हैं। एक तो फाइल का मतलब होता है जैसे हम जिसको बोलते हैं ना वर्क, जैसे हम मिठाइयों पे लगा देते हैं जिसको ना चांदी का वर्क कह देते हैं, सिल्वर फाइल, या हम कोई खाना वगैरह लपेटने के लिए जो कागज़ का इस्तेमाल करते हैं उसको भी हम फाइल कह देते हैं, F O I L, file. एक तो वो होता है। दूसरा फाइल का मतलब होता है किसी चीज़ को असफल कर देना, असफल कर देना, असफल कर देना मतलब नाकाम बना देना, किसी चीज़ को क्या कर देना, नाकाम कर देना। सो इस न्यूज़ में क्या है कि यहाँ पे ये हमने इसको पढ़ा है कि it is important to mention here, यहाँ पर इस चीज़ का उल्लेख करना ज़रूरी है that the anti corruption commission, ये जो आ, मतलब भ्रष्टाचार विरोधी आयोग है, इसने फाइल किया है, नाकाम किया है, असफल किया है। क्या? सेवरल अटेम्प्ट्स, सेवरल का मतलब कई, मैनी, इसने कई सेवरल को असफल किया है, नाकाम किया है। किस चीज़ को नाकाम किया है? अटेम्प्ट्स। अटेम्प्ट का मतलब कोशिश, ये शब्द भी बहुत यूज आता है। अटेम्प्ट का मतलब कोशिश। आपने सुना होगा शब्द जैसे अटेम्प्ट टू मर्डर, एक किसी पे फॉर एग्जांपल हम कहते हैं कि उसके केस बन गया, किस कारण? अटेम्प्ट टू मर्डर, मतलब कि हत्या की कोशिश, हत्या का प्रयास, अटेम्प्ट टू मर्डर। सो इसका अटेम्प्ट का मतलब क्या आता है? कोशिश। तो इस न्यूज़ में हम क्या देख रहे हैं कि इस आयोग ने क्या किया है। This commission has filed several attempts of bribery, रिश्वत की कोशिशों को इसने नाकाम किया है बाय मैनी मिनिस्ट्री ऑफिशियल्स। वो कोशिशें कि-, किन्होंने की थी?
मंत्रालय के अधिकारियों ने, मंत्रालय के अफसरों ने वो कोशिशें की थी रिश्वत की। कब? इन द पास्ट, अतीत में, बीते हुए समय में। सो, कहने का मतलब ये हुआ कि ये जो आयोग है एंटी करप्शन कमीशन, इसने पास्ट में, अतीत में, बीते हुए समय में बहुत सी कोशिशें नाकाम की जो मंत्रालय के अधिकारियों ने की थी। किस चीज़ के लिए की थी? रिश्वत के लिए। सो, हमने इस सेंटेंस में देखा कि हमारे सामने तीन चार शब्द आए। फाइल, फाइल का मतलब किसी चीज़ को नाकाम कर देना, किसी चीज़ को असफल कर देना, राइट। अटेम्प्ट का मतलब कोशिश। सो इस तरह से हमने ये जो सारी खबर पढ़ी है तो इसमें हमने देखा है कि एक पूर्व मंत्री थे, राइट, जिन्होंने भ्रष्टाचार किया। पहले उनको कमीशन ने दोषी पाया, फिर अदालत ने फैसला सुनाया, अदालत ने उनको रिश्वत के लिए कन्विक्ट किया, कन्विक्ट करने का मतलब दोषी ठहराया, राइट। फिर हमने लास्ट में देखा कि इस कमीशन ने जो मंत्रालय है, मिनिस्ट्री है, उसके बहुत सारे अधिकारियों की जो रिश्वत की कोशिशें थी उनको फाइल किया, मतलब उनको नाकाम किया। सो ये थी हमारी आज की न्यूज़। सो इसी तरह से हम Brills एक्सप्रेस क्लासरूम में इंग्लिश की एक न्यूज़ लेंगे, फिर हम उस न्यूज़ का जैसे हमने आज ट्रांसलेशन की है उस न्यूज़ की ट्रांसलेशन करेंगे। उस न्यूज़ में जितने भी डिफ़िकल्ट वर्ड्स होंगे उन वर्ड्स को उनके मीनिंग हम सीखेंगे और इस तरह से हम बड़ी आसानी से खबर को समझने में सक्षम हो जाएंगे और इसी तरह से हम धीरे धीरे इंग्लिश का अखबार पढ़ने के योग्य हो जाएंगे। सो आज के लिए इतना ही। Thank you.